कोई इजरायल की तरफ है तो कोई फिलिस्तीन के साथ है, लेकिन इस बीच जैसे जैसे देश इनको लेकर ऐलान कर रहे हैं वैसे वैसे मामला बढ़ता हुआ दिख रहा है। अब इस जंग में एक और देश की एंट्री हो गई है। इजरायल और हमास की लड़ाई के बीच एक और देश यानी कि इस्लामिक देश मलेशिया ने खुलकर हमास का समर्थन किया है। मलेशियाई प्रधानमंत्री ने संसद में खड़े होकर कहा है कि उनका देश हमास के साथ अपने रिश्तों को जारी रखेगा। जानकारी के मुताबिक इजरायल और हमास की जंग को लेकर इस वक्त पूरी दुनिया में हंगामा मचा हुआ है। सबकी नजरें इस पर टिकी हैं कि आखिर ये जंग कब खत्म होगी, कब एक दूसरे को मारने पर रोक लगेगी, कब तक इस जंग में बेकसूर लोगों की जान जाएगी। तो वहीं इस लड़ाई के बीच इस्लामिक देश मलेशिया ने खुलकर हमास का समर्थन देने की बात कही है। इस जंग के मुद्दे को लेकर मलेशियाई प्रधानमंत्री ने बाकायदा संसद में खड़े होकर बयान दिया है। उनका कहना है कि देश हमास के साथ अपने संबंधों को जारी रखेगा क्योंकि उन्हें फिलिस्तीन के लोगों ने चुना है। बताया जा रहा है कि इस्लामिक देश मलेशिया के प्रधानमंत्री Anwar Ibrahim ने हमास के साथ अपने रिश्तों पर खुलकर बात कही और खुलकर इसकी वकालत की। उन्होंने कहा कि हमास को गाजा के लोगों ने चुना है और मलेशिया हमास के साथ अपने रिश्तों को कायम रखेगा। मलेशियाई प्रधानमंत्री ने कहा कि वो पश्चिमी देशों के दबाव में आकर हमास की निंदा नहीं करेंगे। Anwar Ibrahim ने मलेशिया की संसद में कहा कि बैठकों में पश्चिम के अधिकारी बार बार मलेशिया से हमास के हमले की निंदा करने के लिए कह रहे हैं, लेकिन उनकी सरकार पश्चिम के रवैये से सहमत नहीं है। इजराइल पर हमले को लेकर जहां इस्लामिक देश भी हमास के साथ खड़े होने से बच रहे हैं, तो वहीं ऐसे में मलेशिया ने खुलकर हमास के साथ खड़े होने की बात कही है। इस मुद्दे को लेकर मलेशियाई पीएम अनवर ने कहा है कि मैंने पश्चिमी देशों से कहा कि हमास के साथ हमारा रिश्ता हमारी नीति रही है और ये रिश्ता हम आगे भी ऐसे ही बरकरार रखेंगे। इस तरह हम पश्चिम देशों के दबाव वाले रवैये से बिल्कुल सहमत नहीं हैं, क्योंकि हमास गाजा में जनता की तरफ से चुनकर आया है और गाजा के लोगों ने उन्हें नेतृत्व करने के लिए चुना है। तो वहीं ऐसे में एक बार फिर ईरान की ओर से भी चेतावनी आई है। इससे पहले ईरान ने इजराइल को धमकी दी थी और अब ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी ने अपने रूसी समकक्ष व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बात की। इसके बाद उन्होंने धमकी दी कि गाजा में जारी संघर्ष दूसरे मोर्चों तक बढ़ सकता है। जाहिर है कि पहले ईरान और अब मलेशिया, इन दोनों ने ही फिलिस्तीन को लेकर बयान दिए हैं और मलेशिया ने तो हमास के साथ अपने रिश्तों को कायम रखने की बात कही है। तो वहीं नजर डालें तो 7 अक्टूबर को हमास ने इजराइल पर 20 मिनट में 5000 से भी ज्यादा रॉकेट दागे थे। ये दशकों में इजराइल पर पहला बड़ा हमला था, जिसके बाद इस जंग का ऐलान हो गया। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।